जबाजा पंचायत समिती की ग्राम पंचायत कालिंजर की ग्रामिनों ने राष्ट्री राजबार्ग प्राधिकरण पर ग्राम कालिंजर की तालाप की नगर पर हाईवे रोड निर्मान कर नगर को बंद कर देने की श्रीकायत की है ग्रामिनों ने नहर को पुनहे खोलने और उसका जिनोधार करवाने की मांग उठाई है इस मांग को लिकर सुमवार को अनाकत की ग्रामिनों ने जीला कलेक्टर को ग्यापन दिया जिलकरेक्टर को दिये गे ग्यापन में ग्रामिडों ने कहा कि कालिंजर के ग्रामिड तालाप के पाने का उपयोग सीचाई के माधियम से करते हैं उक्त तालाप का पानी नहर के माधियम से उपरिक शित्रों में जाता है उक्त उपर वाली नहर के हिस्से पर NCAI ने बिना किसी उचित सुचना, बिना किसी सुनवाई, बिना किसी सरकारी अनुमती, बिना किसी सर्विक्षन, बिना पंचयत की जानकारी के उसके उपर हाईवी रोड का निर्मान कर दिया जिसके कारण ग्रामिनों के खेतों में पानी ले जाने में परिशानी हो रही है ग्यापन में कहा गया कि नहर के पानी पर गाउं के 300 से अधिक परिवार निर्बर हैं नहर के बंध हो जाने के कारण 200 बिगा से अधिक जमिन पर कास्त प्रभावित हो रही है ग्रामिनों ने जीरा कलेक्टर से मामले में तुरंत ही निस्पक्ष जाच करकर उक्त नहर का पुना जनोधार करवा कर ग्रामिनों को रहात दिलाने की मांग उठाई है ग्यापन देने बालों में भुमनिक्षमर सिंग, वुविंद सिंग, हरी सिंग, लक्षमन सिंग, मिठू सिंग, नारायन सिंग, भीम सिंग, सोहन सिंग, महेंदर सिंग, नरेंदर सिंग, सोनू सिंग, छोटू सिंग और महेंदर सिंग, सहीत कई अन्य ग्रामे ने शामिल रहे एक तलाव की नहर का मामला लेकर आये हैं इस मामले में यह है कि नहीं ने जो हाईवे बनाया उसके अंदर पुरानी लगबक 800 साल पुरानी जो नहर थी उसको अंदर दबा दिया उसको दफना दिया है उसके दफनाने की वज़े से लगबग 200 से ज्यादा परिवारों को भूख के मारे सोना पड़ेगा और लगबग 200 परिवार भूख के सोएंगे इसलिए क्लेक्टर साब से इनुरोद करते हैं कि आप ह खाजस्तान की नई नह akan बढ़ाने के लिए प्रियावरों को बढ़ावा देना इस परकार यहां भी एक चोटे से जाव कालिंजर में किसान भूख के मारे सो रहे हैं भूग के मारे मर रहे हैं आप से अनुरोद हैं सरकार से भी और जल्द इसमामले से कारवाई करवाएं औ और इस नहेर का जुनों दुआर कराकर खेतों में पानी पहुंचानी किरपा करें दन्यों